दोस्तों अगर आपको भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है जैसे कि आप Mera Ration 2.0 App के ज़रिए ration card में एक न्यू मेंबर्स को ऐड किया है और लगभग एक हफ्ता हो चुका है, अभी तो स्टेटस में पेंडिंग बता रहा है, तो ये जो पेंडिंग है ये आप कैसे Accept करवा सकते हो। और दोस्तों इतना ही नहीं, जब भी आप Mera Ration 2.0 App को ओपन करते हो, ओपन करने के बाद kyc नॉट वेरीफाइड दिखता है। अगर आप kyc Accept करने के लिए आप रिक्वेस्ट भेजे हो और अभी तो इस तरह से PENDING STATUS बता रहा है, तो ये पेंडिंग को आप कैसे Accept करवा सकते हो, इस वीडियो में 100% सॉल्यूशन आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। अगर आप लोग मेरी प्रोसेस को फॉलो करोगी तो डेफिनेटली आप 12 घंटे के अंदर अंदर जो पेंडिंग बता रहा है ना, ये Accept करवा सकते हो। इसके लिए आपको जो प्रोसेस मैं बताऊंगा वही प्रोसेस आप लोग फॉलो करना होगा। जैसा कि आप लोग को मैं दिखा देता हूं कि आप लोग देख सकते हो। सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा कि देखिए प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। जैसे कि मैं प्ले स्टोर जो है ओपन कर लेता हूं। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप करना है Mera Ration 2.0। जैसे कि मैं टाइप करता हूं Mera Ration, इसके बाद सर्च करना है। सर्च करने के बाद ये जो एप्लीकेशन आप देख सकते हो Mera Ration 2.0, तो इस एप्लीकेशन को सबसे पहले आपको इंस्टॉल करना है। अगर आपके पास पहले से ये एप्लीकेशन इंस्टॉल है और यहाँ अपडेट बता रहा है तो अपडेट कर लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है कि ओपन ऑप्शन पर क्लिक करना है। ओपन पर क्लिक करते ही एक नया इंटरफेस आप लोगों के सामने ओपन होगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। इसके बाद आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन में लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आपको चूज करना होगा बेनिफिशियरी यूजर्स, और इसके बाद नीचे देख सकते हो एंटर आधार नंबर, इस बॉक्स में आधार नंबर फिलअप करना है। ये जो कैप्चा कोड है इस बॉक्स पर फिलअप करना है। इसके बाद लॉगिन विथ ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो आधार नंबर और कैप्चा कोड दोनों मैंने फिल किया है। इसके बाद नीचे लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करोगे, ओटीपी सेंड सक्सेसफुली बता रहा है, तो ओके ऑप्शन पर क्लिक करना है। इतना करते ही आप देख सकते हो एक ओटीपी मेरा पास आ चुका है 738672। तो जैसा कि मैं अलाउ करता हूं और 73 मैं फिर से एक बार देख लेता हूं, 738672, 738672, क्योंकि मैं लाइव करके दिखाने वाला हूं। इसके बाद नीचे देखिए वेरीफाई है, वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करना है।
वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करते ही आप देख सकते हो ओटीपी वेरीफाइड सक्सेसफुली, तो ओके बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप ओके बटन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद एक एम पिन आपको क्रिएट करने के लिए बोला जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हो क्रिएट नाउ, तो क्रिएट नाउ पर क्लिक करना है। इतना करते ही आपको 4 डिजिट का एक एम पिन क्रिएट करना है, जैसा कि इस तरह से आप क्रिएट कर लीजिए। इसके बाद नीचे देखिए नेक्स्ट बटन है, नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। फिर से आपको सेम पिन फिलअप करना है, जैसा कि मैं फिल करता हूँ। इसके बाद नीचे देखिए क्रिएट एम पिन पर क्लिक करना है। इतना करते ही your M PIN code has been save, यानी कि क्रिएट हो चुका है। इसके बाद ओके बटन पर क्लिक करना है। ओके बटन पर क्लिक करते ही Mera Ration एप्लीकेशन जो है कुछ इस तरीके से ओपन होगा। इसके बाद आपको क्या करना है कि टॉप लेफ्ट साइड कॉर्नर में देखिए थ्री लाइन ऑप्शन है, थ्री लाइन ऑप्शन पर क्लिक करना है। इतना करते ही एक ऑप्शन आप देख सकते हो ही हिस्ट्री, तो हिस्ट्री ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप हिस्ट्री ऑप्शन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद देखिए कि पेंडिंग बता रहा है और नीचे देखिए व्यू बता रहा है। तो व्यू ऑप्शन पर क्लिक करके आप ये सारी चीज़ देख सकते हो कि क्या क्या चीज़ आपने अपडेट किया है। तो ये आपको क्या करना है कि अच्छा से एक बार स्क्रीनशॉट कर लेना है। स्क्रीनशॉट करने के बाद आपको क्या करना है कि फिर से वापस आ जाना है, जैसा कि इसके बाद थोड़ा सा नीचे आपको स्लाइड करना है। स्लाइड करने के बाद एक ऑप्शन देखिए माई ग्रीवेंस, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद टॉप राइट साइड कॉर्नर में देखिए ऐड न्यू ग्रीवेंस, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको सिलेक्ट कैटेगरी ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन देखिए कुछ लिस्ट आप लोग के सामने ओपन होगा, यानी कि आप किस बारे में ये ग्रीवेंस देना चाहते हो। तो सबसे नीचे आप एक ऑप्शन देखिए, जैसे कि आप देख लीजिए कि ration card not receive और ration card not update, तो आपको नॉट अपडेट जो ऑप्शन है यह अपडेट ऑप्शन चूज करना है। चूज करने के बाद दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन लिखना होगा। डिस्क्रिप्शन में आपको क्या लिखना है, जैसा कि अगर आप नाम ऐड करने के लिए रिक्वेस्ट भेजे हो तो आपको नाम के बारे में बताना होगा कि मैंने इतना दिन से मतलब ये आप, आ, रिक्वेस्ट भेजी है और अभी तक जो स्टेटस ये पेंडिंग बता रहा है। लेकिन दोस्तों एक बात आप लोगों को मैं बता दूं, कम से कम 3 हफ्ता आ, मतलब रिक्वेस्ट भेजने के बाद 3 हफ्ता आपको इंतज़ार करना है, उसके बाद ग्रीवेंस के लिए आप ये रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हो। तो ये डिस्क्रिप्शन में लिख देना है। इसके बाद नीचे आप देख सकते हो, जैसा कि देख लीजिए अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट और नीचे देखिए ब्राउज फाइल, तो ब्राउज फाइल पर क्लिक करना है। जैसे आप ब्राउज फाइल पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप डायरेक्ट कैमरा से या गैलरी से जहां स्क्रीनशॉट रखा है, जो स्क्रीनशॉट किया है वही स्क्रीनशॉट आपको अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद नीचे आप देख सकते हो ये जो सबमिट बटन है, सबमिट बटन पर क्लिक करना है। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपको और कम से कम बारह से चौबीस घंटा जो है इंतज़ार करना है, क्योंकि दोस्तों चौबीस घंटा जो है ये ज़्यादा होता है। लेकिन दोस्तों आप लोगों को मैं बता रहा हूँ कि चौबीस घंटा तक तो आप इंतज़ार कर लीजिए, बारह घंटे के अंदर अंदर ये एक्सेप्ट होता है, क्योंकि दोस्तों मैंने खुद करके दिखा है कि बारह घंटे के अंदर अंदर ये एक्सेप्ट होता है। तो इस तरह से आपको ये काम करना होगा। उसके बाद जो PENDING STATUS बता रहा है ये एक्सेप्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आपको ये काम करना है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि इस वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो लाइक करना है, चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है। सो दोस्तों वीडियो आज के लिए इतना ही है।